आज जिस पर्सनालिटी की मैं बात करूंगी ये इंडस्ट्री के उन बेहतरीन एक्टर्स में से एक हैं जिन्हें क्रेडिट नहीं दिया गया, यानी कि जिनका फेस तो हम जानते हैं लेकिन नाम कम ही लोग जानते हैं। इन्होंने एटीज़ से अपने करियर की शुरुआत की और तब से लेकर अब तक ये इस इंडस्ट्री में एक्टिव है। baazigar में इन्होंने shahrukh khan के पिता का रोल निभाया था और Film Khiladi में इनका नेगेटिव किरदार देखकर सब चौंक गए थे। बात करेंगे एक्टर Anant Mahadevan की। Anant Mahadevan की लाइफ से जुड़ी वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। कब Anant Mahadevan को मिली पहचान, क्यों जिस Anant Mahadevan ने अपना फेम, अपना नेम कमर्शियल हिंदी सिनेमा से कमाया, वो Anant Mahadevan अब कमर्शियल फिल्मों से करते हैं नफरत, और कैसे Anant Mahadevan ने एक फिल्म बनाई जो आज के इस नए इंडिया पर है बहुत बड़ा स्लैप। Anant Mahadevan का जन्म केरला के त्रिशुरा में हुआ। इसके बाद उनकी फैमिली मुंबई शिफ्ट हो गई। Anant Mahadevan की स्कूलिंग और कॉलेज मुंबई से ही हुआ। आर्ट के वो शुरू से ही शौकीन थे, हालांकि सब्जेक्ट उनका स्कूल में साइंस रहा। Anant Mahadevan ने अपने करियर की शुरुआत एटीज़ से ही कर दी थी। वो थिएटर किया करते थे और सीरियल में छोटे-मोटे किरदार करने लगे, लेकिन उन्हें पहचान मिली नाइन्टीज़ में जब वो मेन स्ट्रीम सिनेमा में कैरेक्टर रोल्स करने लगे। उन्होंने चांदनी फिल्म में काम किया। baazigar में भी उनका रोल छोटा था लेकिन अहम रोल था और Khiladi फिल्म से तो उनके कई सीन्स आज भी यूट्यूब पर बहुत वायरल है। Anant Mahadevan ने नाइन्टीज़ में कई सारी फिल्मों में कैरेक्टर रोल्स निभाए और जैसे ही 2000 आया, यहाँ से Anant Mahadevan ने एक नया काम शुरू किया। वो Acting के साथ-साथ डायरेक्शन में भी आ गए और राइटिंग भी करने लगे। उन्होंने दिल मांगे मोर, Aksar, अनामिका जैसी फिल्में लिखी हैं। इसके अलावा दिल विल प्यार व्यार, Victoria 203 ये फिल्में उन्होंने डायरेक्ट भी की है। Anant Mahadevan कमर्शियल सिनेमा करते ही आ रहे थे, लेकिन उस टाइम कॉर्पोरेट कल्चर इतना ज़्यादा आ गया कि स्टार ड्रिवन फिल्में होने लगी और कला की कद्र कम रही, स्टार्स की कद्र ज़्यादा होने लगी। और यही वो टाइम था जब Anant Mahadevan को लगा कि इंडस्ट्री में इतना टाइम दे दिया, उसके बावजूद क्रेडिट नहीं मिल रहा है। तब उन्होंने मीनिंगफुल सिनेमा में काम करना शुरू कर दिया, जो फिल्में एक मैसेज देती हो, बॉक्स ऑफिस पर पैसा मिले ना मिले। हालांकि इन फिल्मों को बनाने के लिए उन्हें प्रोड्यूसर्स काफ़ी मुश्किल से मिले। इस दौरान उन्होंने red alert नाम की फिल्म बनाई। इस फिल्म में sunil shetty और bhagyashree थे और इसी फिल्म के बाद से उन्हें लगा कि अब सिनेमा वही बनाना है जिससे आप कुछ मैसेज दे पाओ। इसके बाद उन्होंने काम शुरू किया एक मराठी फिल्म पर। Anant Mahadevan ने बनाई Mee Sindhutai Sapkal. इस फिल्म की स्टोरी और डायलॉग्स भी Anant Mahadevan ने ही लिखे और डायरेक्ट भी Anant Mahadevan ने ही किया। ये film national award winning film बनी। फिल्म इतनी सक्सेसफुल रही कि फिल्म को एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन तीन National Award से सम्मानित किया गया, जिसमें playback singing, special jury award और स्क्रीन प्ले के लिए National Award शामिल है। और यहाँ से उनका रुख कमर्शियल सिनेमा से हटकर मीनिंगफुल सिनेमा की तरफ हो गया। गौर हरी दास्ता, Doctor Rakhmabai, इस तरह की फिल्में उन्होंने बनाई। इन फिल्मों को इंडिया में चाहे स्क्रीन्स दे ना दे, इन फिल्मों को चाहे कोई डिस्ट्रीब्यूटर ले ना ले, लेकिन ये फिल्में इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल्स में बहुत धूम मचा रही थी और इंडियन सिनेमा के प्रति वर्ल्ड सिनेमा का नज़रिया बदलने लगा। खुद Anant Mahadevan ने बताया कि उनकी जो Doctor Rakhmabai फिल्म थी, इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में हाथ जोड़कर उन्हें लोगों को रिक्वेस्ट करना पड़ा था कि ये फिल्म देखिए। किसी को इंटरेस्ट ही नहीं था क्योंकि बॉलीवुड फिल्मों की इमेज ऐसी बन गई थी कि मसाला फिल्में बनाते हैं, फॉर्मूला फिल्में चलती है, होता कुछ नहीं है, एक हीरो एक हीरोइन, रोमांस, चार पांच गाने, एक्शन सीन्स, यही फॉर्मूला फिल्में हैं। मीनिंगफुल सिनेमा तो बॉलीवुड कहता ही नहीं है। इसीलिए तब Anant Mahadevan को अपनी इस फिल्म को दिखाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ी। लेकिन जब इस फिल्म को देखा गया तो इंडियन सिनेमा के प्रति लोगों की सोच बदली और यहाँ से उन्होंने अपने अंदर एक फाइट शुरू कर दी कि मैं अब कमर्शियल सिनेमा में काम नहीं करूंगा, ना ही कमर्शियल सिनेमा के लिए फिल्में बनाऊंगा, मैं सिर्फ और सिर्फ कंटेंट ओरिएंटेड फिल्में बनाऊंगा जो सोसाइटी को एक मैसेज दे, जो हमारी डबल स्टैंडर्ड पर एक टाइट स्लैप हो। और इसी के तहत 2020 में उन्होंने एक फिल्म बनाई जिसका नाम रखा गया Bittersweet. ये कहानी है महाराष्ट्र के बीड डिस्ट्रिक्ट की, जहां पर शुगर केन की फार्मिंग की जाती है और इन फील्ड में काम करने के लिए लेबर्स की अपॉइंटमेंट अलग तरीके से की जाती है। लेबर्स जो माइग्रेट करके सिर्फ और सिर्फ इन शुगर फील्ड्स पर काम करने के लिए आते हैं वो ज़्यादातर कपल्स होते हैं। ऐसे में लेबर्स को एडवांस अमाउंट दे दिया जाता है जो कि पचास हज़ार से लेकर एक लाख के बीच होता है, ताकि ये लेबर्स जम के काम करें और फास्ट प्रोडक्टिविटी दे। इन्हें एक टाइम दे दिया जाता है कि इस टाइम में तुम्हें इतना काम तो निपटाना ही है। ऐसे में अगर कोई लेबर छुट्टी लेता है तो उनका पैसा तो कटता ही है, साथ ही हैवी पेनल्टी भी दी जाती है और जितनी ज़्यादा छुट्टी उतनी हैवी पेनल्टी। कई बार ये पेनल्टीज इनके एडवांस को भी क्रॉस कर दी जाती है। ऐसे में इन लेबर कपल्स में से जो औरतें होती है वो अपना यूट्रस रिमूव करने के लिए मजबूर हो जाती है, इसलिए ताकि जब पीरियड्स हो तो चार पाँच दिन उनके वेस्ट ना हो, उनकी छुट्टियां ना हो, उनकी पेनल्टी ना लगे और वो लगातार रात दिन काम करती रहे। कुछ इस तरीके से महिलाओं को यहाँ पर काम करने के लिए कहा जाता है। कई सारे सर्वेस बीड की डिस्ट्रिक्ट में किए गए हैं जहाँ पता चला है कि यहाँ की ज़्यादातर महिलाओं के गर्भाशय है ही नहीं, उन्होंने ये गर्भाशय निकलवा दिए हैं। इन महिलाओं की एज भी 20 से लेकर 30 के बीच में है। शुगर मिल्स के जो ठेकेदार होते हैं वो लोग भी महिलाओं को लेने से कतराते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि महिलाओं को लेंगे तो प्रोडक्टिविटी इतनी नहीं आएगी, चार पाँच दिन हर महीने ये महिलाएं रेस्ट में गुजारेगी। ऐसे में महिलाएं मजबूर है यूट्रस रिमूव करने के लिए। अगर किसी महिला का यूट्रस रिमूव्ड है, उसका यूट्रस नहीं है, तो उसे तुरंत जॉब मिल जाती है। सबसे बड़ी बात, इंडिया जहां पर इतना ज़्यादा शुगर प्रोड्यूस किया जाता है, यहाँ के लोग मशीन्स क्यों नहीं लगवा देते हैं गन्नों को निकालने के लिए या गन्नों की फार्मिंग के लिए? तो इस पर सर्वेज में कहा गया है कि जो मशीन्स हैं वो करोड़ों में आती है और लेबर्स जो है बहुत छोटे दामों में मिल जाते हैं और इनकी तादाद भी बहुत ज़्यादा है। हमारे इंडिया में लेबर की कैटेगरी बहुत ज़्यादा है, इसीलिए इन्हें इस तरीके से फील्ड्स में एक्सप्लॉइट किया जाता है। हालांकि इस बारे में खुलकर कोई बात नहीं करता है, ये सब अंडरस्टैंडिंग है, ना ही कोई कबूल करता है कि अगर उसने अपना यूट्रस रिमूव किया है तो इसी काम के लिए करवाया है। Aksar लोग बहाना कर देते हैं कि उन्हें प्रॉब्लम होने लगी थी, यूट्रस में इन्फेक्शन होने लगा था, इसीलिए रिमूव करवाया। लेकिन अकेला यही एरिया है जहां पर मैक्सिमम औरतों के यूट्रस रिमूव किए गए हैं और इनकी तादाद बहुत ज़्यादा है, बहुत सर्वे किया गया है और इस तरह की बहुत खबरें आई है। और यही एक फिल्म Anant Mahadevan ने बनाई है जो कि एक टाइट स्लैप है हमारे बढ़ते हुए इंडिया पर, जो कि India, future India, future generation India, digital India, सब कुछ तो हम बन जाएंगे, लेकिन हमारे इंडिया में औरतों का ये जो एक्सप्लॉयटेशन है ये कब बदलेगा? वीक सेक्शन है, लेबर्स पर कमाई का भी प्रेशर रहता है, कमाएंगे नहीं तो घर कैसे चलाएंगे। ऐसे में वो भी बस मेहनत करते चले जाते हैं और कभी किसी से इस बारे में शिकायत नहीं की कि ये काम करने के लिए उन्हें अपने अंग का एक हिस्सा निकाल कर फेंकना पड़ा है। शुगर मिल्स के जो मालिक होते हैं वो इतने पावरफुल और इतने बड़े आदमी होते हैं कि उनके खिलाफ कोई एक्शन ले भी नहीं सकता और ना ही कोई शिकायत कर सकता है। इसीलिए ये प्रथा सालों से इस बीड डिस्ट्रिक्ट में चली आ रही है। यानी कि वर्ल्ड में नंबर वन बने रहने के लिए इस तरह से लेबर कैटेगरी का शोषण किया जाता है। Anant Mahadevan ने अपनी इस फिल्म को बहुत प्रमोट किया है और वो चाहते हैं कि उनकी ये जो फिल्म है ये थिएटर्स में लगे, फुल फ्लेज इस फिल्म को देखा जाए। हालांकि लॉकडाउन के कारण ये फिल्म अभी तक लोगों तक पहुंच नहीं पाई है। Anant Mahadevan ने इंडस्ट्री को तकरीबन 40 साल दे दिए हैं, उसके बावजूद इस इंडस्ट्री ने उन्हें कुछ खास क्रेडिट नहीं दिया है। लेकिन जिस तरह का काम अब Anant Mahadevan अपनी फिल्मों से कर रहे हैं उससे वो इंडस्ट्री को बहुत कुछ दे रहे हैं और वर्ल्ड सिनेमा में इंडस्ट्री का नाम ऊंचा ही कर रहे हैं। Anant Mahadevan की कौन सी फिल्म, उनका कौन सा किरदार आपको याद आता है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिए। कब की और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे बॉलीवुड की एक और स्टोरी के साथ। लाइक करें हमारा फेसबुक पेज Bollywood Thikana, फॉलो करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.